हमारे सभी दर्शकों का एक और बार GOD TV के इस खास कार्यक्रम में स्वागत है। Fergus और इयान की खास बातचीत के कुछ मुख्य अंश मैं आपको बताने जा रहा हूँ। आज के कार्यक्रम का आगाज करते हुए Fergus कहते हैं, हमने अपने नियमित कार्यक्रमों को रोका है ताकि इस विशेष कार्यक्रम के द्वारा आपसे मुखातिब हो सकें। Fergus ने इस कार्यक्रम को यूके से लाइव किया है। वो बहुत आश्चर्यचकित हैं और इयान यंग वैलेंटाइन का स्वागत कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि कल के कार्यक्रम की गजब की प्रतिक्रिया रही है। अब इयान की बारी है, वो बहुत आभार व्यक्त कर रहे हैं। वो आपके द्वारा की गई कॉल्स को लेकर बहुत शुक्रगुजार हैं। इयन फिर से कह रहे हैं, पूरे संसार में हमारे कॉल सेंटर हैं कि हम आपकी कॉल्स को उठाएँ। वो दृढ़ता से दोहरा रहे हैं, आप अपने आप को अकेला ना समझें, हम मजबूती से आपके साथ खड़े हैं। इयन कहते हैं, आप डरे नहीं, विश्वास रखें और परमेश्वर को पुकारें। Fergus थोड़ा सा चिंतित हैं कि ये अंधकार भरा समय है, पर वो कहते हैं ये एक अच्छा समय भी हो सकता है। Fergus कहते हैं कि हमें विश्वास है प्रभु ने हमें न केवल एक सेवकाई के रूप में बल्कि मसीही की देह के रूप में हमारी अगुवाई की है कि ऐसे संकट भरे समय में हम मजबूत हो सकें। Fergus अपनी बात को फिर से दोहराते हैं, हमें विश्वास है कि परमेश्वर इस समय हमें आशीष देने की योजना बना रहा है। वो कहते हैं कि परमेश्वर के पास एक योजना है कि वो हमें बचाएगा और छुड़ाएगा। आगे वो फिर से इयन की ओर मुखातिब हैं। वो कहते हैं, इयन, मैंने कुछ अन्य सेवकाइयों से बातचीत की है और खुशी की बात है कि वो हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं। Fergus कहते हैं, संकट के इस समय में जब चर्च बंद हो रहे हैं, हमारा प्रयास रहेगा कि हम मीडिया होने के नाते लोगों के साथ सहभागिता कर सकें और परमेश्वर के साथ आनंदित हो सके। इयन उनकी बात को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं कि लोग अपने घरों में रह सकते हैं और ऐसे समय में केवल परमेश्वर ही उनके साथ नहीं है, बल्कि समूचा GOD TV परिवार उनके साथ है। इयन उत्साहित होकर कहते हैं, हम हर रोज आपको मिलेंगे प्रोत्साहित करने वाले वचन के साथ, और ऐसा पूरे संसार में होगा। इयन आपको कहना चाहते हैं कि आप भी हमें बताएँ कि परमेश्वर आपके जीवन में क्या कर रहा है। अब इयन एक कहानी Fergus को बताना चाहते हैं। ये कहानी गोवेंडा की है जो यूके से ही है। इयन गोवेंडा की इस गवाही के लिए उन्हें धन्यवाद दे रहे हैं। इयन गोवेंडा की कहानी को पढ़ते हुए कह रहे हैं कि गोवेंडा कह रही हैं कि वो GOD TV के covid19 कार्यक्रम को देखकर बहुत प्रसन्न हैं। गोवेंडा की गवाही में लिखा है कि वो एक बुजुर्ग महिला हैं और अकेली रहती हैं। इयन Fergus से कहते हैं, ये बहुत चिंतित हैं कि अपनी रोजाना की चीजों को बाजार से कैसे लेकर आएं। इयन उनकी गवाही को आगे पढ़ते हुए कहते हैं कि इन्होंने कल ही यशायाह पैंसठ चौबीस को पढ़ा।
जहाँ लिखा है उनके पुकारने से पहले ही मैं उनको उत्तर दूँगा और उनके मांगते ही मैं उनकी सुन लूँगा। वो लिखती हैं कि उसके तुरंत बाद ही उनके पड़ोसी आए और उनकी मदद की। क्वेंटा लिखती हैं, परमेश्वर जानता था उन्हें किस चीज की आवश्यकता है। इयन कहते हैं कि ग्वेंडा की गवाही कितनी अद्भुत है कि ऐसे अंधकार भरे समय में परमेश्वर की रोशनी प्रकट होती है और जैसा आश्चर्यकर्म परमेश्वर ने ग्वेंडा के जीवन में किया वो सबके जीवन में कर सकता है। इयान अपनी बात को दोहरा रहे हैं कि हम GOD TV में आपके लिए प्रार्थना कर रहे हैं, आपके साथ खड़े हैं। इयन आपसे यानी अपने दर्शकों से आग्रह कर रहे हैं कि आप भी अपनी गवाही हमें भेज सकते हैं। इयन की बात को सुनकर Fergus बहुत खुश हैं। वो हँसते हुए कह रहे हैं कि www.godtv पर जाएँ या info@god.tv पर हमें अपनी गवाही भेजें। Fergus गोवेंडा की चर्चा कर रहे हैं कि परमेश्वर ने उन्हें कैसे आशीषित किया, सच में उनके पड़ोसी कितने अच्छे और भले हैं। Fergus कहते हैं हमें भी मसीह की देह के समान दृढ़ होना है और हम परमेश्वर के बड़े कामों को अपने बीच में देखेंगे और परमेश्वर के कार्य हम में से भी प्रकट होंगे। Fergus आगे अपनी बात रखते हैं कि हो सकता है कि ये संकट काल एक दिन का हो या थोड़ा अधिक लंबा हो, परंतु Fergus कहते हैं कि आप जान लें कि हम एक GOD TV परिवार होने के नाते एक साथ खड़े रहेंगे। वो चाहते हैं कि आप मजबूत रहें, प्रेरणादायक रहें। Fergus इयन को एक महत्वपूर्ण बात कहते हैं कि ऐसे समय में लोगों को दूसरों के हित की चिंता करनी चाहिए। तो इयन ने तुरंत प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा, Fergus, ये कोई नई बात नहीं है जो GOD TV कर रहा है। हम हमेशा से ऐसा करते आए हैं। हम अक्सर अपने नियमित कार्यक्रम बंद कर देते हैं और हमारे ऑनलाइन साहित्य दूसरों को प्रोत्साहित करते हैं। इयन अब आपको कुछ कहना चाहते हैं। वो चाहते हैं आप GOD TV के ऑनलाइन साहित्य को पढ़ें। इयन कहते हैं आप चाहें तो उन्हें डाउनलोड कर सकते हैं। वो चाहते हैं इसके लिए आप अपने फोन का प्रयोग भी कर सकते हैं। इयन GOD TV के ब्लॉग के बारे में बात कर रहे हैं जो आप पाएँगे GOD TV dot com पर। इयन खामोश हुए क्योंकि Fergus कुछ रहस्यमय बात करना चाहते हैं। Fergus कहते हैं कि उन्होंने कुछ देर पहले वार्ड से बात की। Fergus के मुताबिक वार्ड ने जोर देकर कहा है कि आप इन चीजों को डाउनलोड करें। वो चाहते हैं कि GOD TV dot com पर ब्लॉग में जो हो रहा है वो सब जाने। Fergus इयन को सूचना देते हुए कहते हैं, इयन क्या आप जानते हैं इस पेज के लाखों प्रशंसक हैं। Fergus अब आप दर्शकों से मुखातिब होकर कहते हैं कि GOD TV की ये वेबसाइट बहुत सूचनाओं से भरी हुई है और ये सूचनाएँ बहुत व्यवहारिक हैं, जैसे आप संकट काल के समय में कैसे बचे रह सकते हैं। इस वेब पेज पर अचंभित करने वाली कहानियाँ हैं। Fergus कहते हैं यहाँ पर एक फिलीपीन लड़की की दुआ है जो बहुत गजब की है, और तो और वो कहते हैं यहाँ जे जॉन प्रतिदिन कुछ कहते हैं। Fergus एक नई सूचना देते हैं कि आप यानी आप दर्शक GOD TV ऐप का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इस ऐप को अपने फ़ोन में डाउनलोड करें और हमेशा हमारे संपर्क में रहें। इस ऐप की सामग्री आपके दुविधा भरे दिनों में ज़रूर आपके काम आएगी। ईएन इस सूचना को लेकर बहुत प्रभावित हैं। वो कहते हैं कि आप दर्शकों की गवाहियाँ और प्रार्थना निवेदन हम इस ब्लॉग पर डाल सकते हैं। ईएन Fergus से पूछते हैं, यहाँ एक प्रार्थना है, क्या आप पढ़ना चाहेंगे? जवाब में Fergus खिलखिलाकर हंसे और कहा कि इसे आप ही पढ़ें। ईएन कहते हैं, ये प्रार्थना आपको GOD TV dot com के ब्लॉग पर मिलेगी। और ईएन Fergus की बात को दोहराते हैं कि यहाँ आपको बहुत सामग्री मिलेगी जो आपके लिए प्रेरणादायक और प्रोत्साहित करने वाली हो सकती है। यहाँ कई प्रचारकों के अध्ययन और गवाहियाँ मौजूद हैं। तो ईएन Fergus से अनुमति लेते हुए इस प्रार्थना को पढ़ना चाहते हैं। ये प्रार्थना महामारी के विषय में है। इस प्रार्थना में लिखा है कि अभी हम जो इतने असहज नहीं हैं, उनको याद रखें जिनके जीवन जोखिम में है। ईएन के लिए शायद इस प्रार्थना को पढ़ना थोड़ा मुश्किल हो रहा है। हाँ, वो कहते हैं, लिखा है, उन्हें याद करें जो इस बीमारी की चपेट में हैं। इस प्रार्थना में लिखा है, हो सकता है आपके पास ये मौका हो कि घर से काम कर सकें, पर जरा उनके बारे में सोचें जो अपनी सेहत को बचाएं या अपने कमरे का किराया दें। आगे लिखा है कि हम अपने बच्चों की देखभाल कर सकते हैं जबकि अभी उनके स्कूल बंद हैं, पर उनका ख्याल रखें जिनके पास कोई विकल्प नहीं है। हो सकता है हमें आज अपनी यात्राएं रद्द करनी पड़े, पर उनका क्या जिनके पास जाने की कोई जगह नहीं। प्रार्थना में आगे लिखा है, हो सकता है हमारे आर्थिक जगत में हमारा बहुत नुकसान हो रहा हो, पर उन्हें याद करें जिनके पास कोई भंडार नहीं है। प्रार्थना में लिखा है, हो सकता है हमारे पास अलग रहने का अच्छा समय हो। ईएन आगे पढ़ते हैं कि उनका ख्याल रखें जो उनके पास कोई आय नहीं है। Fergus ईएन की प्रार्थना में शामिल हैं, सहमत हैं, जबकि ईएन पढ़ना जारी रखते हुए कहते हैं, लिखा है, हो सकता है हम किसी को गले नहीं लगा पाए, पर परमेश्वर का आलिंगन एक दूसरे को भेज सकते हैं। यहाँ प्रार्थना समाप्त होती है। आमीन। Fergus भारी मन से कह रहे हैं, ये प्रार्थना GOD TV के ब्लॉग में मौजूद है। ईएन भी भावुक है और कहते हैं, हमें प्रेम पूर्वक एक दूसरे का प्रार्थना में आलिंगन करना चाहिए। इस बीच Fergus ने कहा, ईएन, एक टीम होने के नाते हम अपने दर्शकों के लिए समर्पित हैं, इसलिए आप हमारे किसी भी कॉल सेंटर पर संपर्क कर सकते हैं कि आपके प्रार्थना के निवेदन के अनुसार आपके लिए प्रार्थना की जा सके। हम यीशु मसीह के नाम से आपके लिए दुआ करेंगे। Fergus तमाम दर्शकों को सचेत करते हुए कहते हैं, संसार भर के लोगों के लिए हमारे पास कॉल सेंटर हैं, और वो अब एमा को कुछ कहने को कहते हैं। एमा अपनी मधुर आवाज में कह रही हैं, हम यहाँ GOD TV में हमेशा इस बात पर ध्यान देते हैं कि कैसे सर्वश्रेष्ठ तरीके से लोगों की प्रभु में सेवा कर सकें। वो कहती हैं, हमें पूरा विश्वास है अंधकार के ऐसे समय में परमेश्वर आश्चर्य कर्म करेगा और चमत्कार दिखाएगा।
वो कहती हैं, ऐसा ना केवल यहाँ, बल्कि पूरे संसार में होगा। वो एक सवाल करती हैं कि आप इन्हें कैसे जानेंगे? फिर खुद ही जवाब देती हैं, आप अपने निवेदन हमें भेजें। आप हमें लिख सकते हैं www.godtv/prayer में। इस वेब पेज में आप संसार भर से अपने प्रार्थना निवेदन हमें भेज सकते हैं। एमा आगे कहती हैं, यही नहीं, संसार भर में हमारे कॉल सेंटर आपकी प्रार्थना की कॉल के इंतजार में हैं। हमें आपके लिए दुआ करके बहुत खुशी होगी। एमा सबका आह्वान करती है, आइए मसीही होने के नाते हम सब यीशु मसीह में एक साथ खड़े हो जाएँ, क्योंकि यीशु ज्योति का प्रभु है। और ऐसे समय में हम सब सहभागिता करें ताकि आपके जीवन में आश्चर्य कर्म हो सकें। वो कहती हैं, हमें कॉल करें या हमारी वेबसाइट पर जाएँ। इयन आपके लिए चिंतित हैं और कहते हैं, हम आपके जीवन में आश्चर्य कर्म के लिए प्रार्थना कर रहे हैं। वो एमा के बारे में चर्चा करते हैं कि ये हमारे टीम की बहुत महत्वपूर्ण सदस्य हैं। उन्होंने ऐसे कई लोगों से बातें की जो अब अपने घरों में से काम कर रहे हैं। इयन कहते हैं उनकी गवाहियाँ बहुत अद्भुत हैं। इयन के अनुसार हर एक गवाही प्रार्थना से ही शुरू होती है। इयन कहते हैं, फर्गस, तकरीबन हम सब लोग फेसबुक का इस्तेमाल करते हैं और GOD TV भी पिछले तकरीबन तीन सालों से फेसबुक पर है और परमेश्वर के द्वारा दिए गए कार्य को आगे बढ़ा रहा है। फर्गस भी उनकी बात से सहमत है कि हाँ, परमेश्वर हमें वहाँ आशीष दे रहा है। तो इयन ने कहा, अब हमारे पास फेसबुक लाइव भी है और GOD TV का फेसबुक लाइव बहुत प्रचलित भी हो रहा है और अक्सर इसमें पाँच हजार से पंद्रह हजार तक दर्शक रहते हैं। इयन आगे कहते हैं, और इस समय खास तौर पर ऐसे संकट के समय में कई लोग अपने प्रश्नों के उत्तर फेसबुक लाइव पर खोज रहे हैं। तो वो फर्गस से पूछते हैं, आप इन बातों का क्या अर्थ समझते हैं? फर्गस ने उनके प्रश्न को समझा और जवाब दिया कि आज सुबह ही मैंने फेसबुक लाइव पर एक पोस्ट पोस्ट की है जो अड़तीस हजार लोगों तक पहुँच चुकी है। फर्गस कहते हैं, समय बहुत कठिन है और चर्च बंद हो रहे हैं और रविवार सुबह को कौन चर्च में जाना नहीं चाहेगा। हम सब भी जो GOD TV में है संडे को चर्च जाते हैं। फर्गस ने आगे दिलचस्प बात कही। वो कहते हैं, ऐसा कौन सा चर्च है जो संडे की सुबह अड़तीस हजार लोगों से मुखातिब हो सकता है? कम से कम ब्रिटेन में तो नहीं है। फर्गस कहते हैं, हम मीडिया में हैं और ये कोई GOD TV सेवकाई ही नहीं है, ये एक मीडिया द्वारा चलने वाला शक्तिशाली माध्यम है। फर्गस आपसे कहते हैं, अगर आपको केंद्रित रहना है अगर आपको आत्मिक आहार या प्रोत्साहन की ज़रूरत है तो Fergus इसी बात को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं कि मान लीजिए आप जॉयस मेयर को सुनना चाहते हैं या रविवार को एंड्रयू वुमेक को सुनना चाहते हैं या GOD TV में टुडे विद वार्ड में वार्ड को सुनना चाहते हैं, और अगर आप चाहते हैं कि हर रोज एक नए मेहमान से कोई नई बात सुन सकें तो Fergus बताते हैं आप थॉमस और मार्शल को सुनने वाले हैं, आप इजराइल से रॉन की बात सुन सकते हैं। Fergus कहते हैं हमारा लक्ष्य यह है कि आप हमेशा आत्मिक तौर पर पोषित रहें और बढ़ते रहें। अब Fergus एक नई बात बोलना चाहते हैं कि वार्ड ने उन्हें याद दिलाया कि भाइयों और बहनों, हमारे पास बहुत से अनोखे अद्भुत लेख हैं जो आप अपने दोस्तों के साथ बांट सकते हैं। वो इयन को बहुत जोश में ये बात कहते हैं कि फेसबुक पर हमारे जितने भी परिवार हैं उनकी तादाद तकरीबन डेढ़ करोड़ तक है। इयन विश्वास नहीं कर पाए और जोर से हंस दिए और इयन उन्हें टोकते हुए कहते हैं कि उनके डेढ़ करोड़ लाइक्स आपके पास आते हैं। Fergus कहते हैं ये तो सच में बहुत बड़ी तादाद है। इयन Fergus की बात को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं कि फेसबुक में जुड़ने से क्या होता है कि आप बहुत से लोगों के मत जान सकते हैं। वहाँ आपके पास ये जानकारी होती है कि कौन से सेवक और मिनिस्टर्स आएंगे और कौन सी कॉन्फ्रेंस आने वाली है या कब लाइव होगा। इयन GOD TV फेसबुक की बात को आगे जारी रखते हैं और कहते हैं कि निसंदेह आप इन प्रचारकों को GOD TV पर तो देखते ही हैं। Fergus ने इनकी बात पर हामी भरी, पर इयन अपनी बात जारी रखते हैं कि अलग-अलग माध्यम से आप अलग-अलग तरह से पोषित हो सकते हैं। तो Fergus मीडिया के विषय में एक नई आशा भरी बात कहते हैं कि हो सकता है कि लगता हो कि जो मीडिया में होता है वो यथार्थ में इतना सच्चा नहीं लगता, पर Fergus कहते हैं कि नहीं, मीडिया हमें नए तरीके से पोषित कर सकता है, हमें एक नया दृष्टिकोण दे सकता है। इसमें भी गहरा अध्ययन और बड़ा अभिषेक मौजूद है। Fergus कहते हैं कि आज सुबह ही वो बात कर रहे थे बहुत से फेसबुक ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप्स के बारे में। उनका कहना है कि हमारे परिवार में कई लोग हैं जो हमसे दूर रहते हैं। Fergus खुद का उदाहरण देते हैं कि उनके माता-पिता जो 80 बरस से ऊपर की आयु के हैं, उनके पास वो पूरी सूची होती है जिस पर वो फैसला करते हैं कि उन्हें रोज़ किससे बात करनी है, और ये बात बहुत महत्वपूर्ण है। तो इयन बहुत उत्साहित होकर कहते हैं, देखिए मैं तो एक प्रचारक हूँ और मैं तो हमेशा यही चाहूँगा कि लोगों को यीशु मसीह के प्रेम के बारे में बताऊं, उनके साथ प्रोत्साहन देने वाला कोई वचन बांटूं या वचन में से कोई ऐसा दृष्टांत पढ़कर बताऊं जो उनके या उनके मित्रों के लिए प्रोत्साहन से भरा हुआ हो, या फिर मैं उन्हें GOD TV की सामग्री के बारे में भी बता सकता हूँ कि अगर उसमें उन्हें कोई लेख पसंद आया तो वो उसे फेसबुक पर बांट सकते हैं। इयन कहते हैं क्योंकि ये ऐसा समय है कि जब हम परमेश्वर के वचन को बहुतायत से इस्तेमाल करते हुए एक दूसरे को प्रोत्साहित कर सकते हैं। ऐसे में अगर कोई अकेला है तो उसका विश्वास बढ़ सकता है। हम इस तरह उनके साथ संबंध बना सकते हैं और इस तरह एक भयग्रस्त माहौल में जब दुनिया बहुत व्यस्त है, हमें परमेश्वर की ओर से एक अवसर मिल सकता है। Fergus कार्यक्रम के विषय में कहते हैं, ये हमारा दूसरा ही कार्यक्रम है। वो अपने पिछले यानी पहले कार्यक्रम की याद दिलाते हैं। वो कहते हैं कि GOD TV की वेबसाइट पर एक बहुत ही बढ़िया लेख है। GOD TV की वेबसाइट यानी गॉड डॉट टीवी पर उस लेख के शीर्षक का हिंदी अनुवाद है, संकट के समय में विश्वासी की निर्देश पुस्तिका। और पहला निर्देश है, टीवी को बंद कर दें। Fergus कहते हैं वो टीवी है, GOD TV नहीं। उनके अनुसार कोई समाचार का या दुनियावी चैनल आप बंद कर दें। अगला निर्देश है, अपने घर में आराधना का संगीत बजाएँ। अपने घर के लिए शांति और सुरक्षा की कामना करें। Fergus आगे कहते हैं कि भजन संहिता इक्यानवे को अपने घर में पढ़ें और परमेश्वर के अधिकार को अपने हाथों में ले लें। Fergus कहते हैं कि पिछली बार उन्होंने भजन संहिता इक्यानवे पढ़ा था और वो आपको भी कहना चाहते हैं कि जोरदार आवाज में अपने परिवार के बीच में इस भजन को पढ़ें। Fergus कहते हैं इस भजन को पढ़ते जाएं जब तक कि वो खुद आपसे बातचीत ना करने लगे, जब तक आपको शांति ना मिल जाए। Fergus इसी भजन की पहली पंक्ति को सुनाते हैं, जो परम प्रधान के छाए हुए स्थान में बैठा रहे वो सर्वशक्तिमान की छाया में ठिकाना पाएगा। Fergus Ian को कहते हैं कि ठीक जैसा आप कह रहे थे Ian कि ये जरूरी है कि हम रोजाना अपने दिन की शुरुआत उस परम प्रधान की छाया में ही शुरू करें। अब Fergus एक नई बात कहते हैं कि यीशु ने हमें दो आज्ञाएं दी हैं। वो कहते हैं कि वो आज्ञाएं हैं, कोई विकल्प नहीं है। Fergus कहते हैं वो दो आज्ञाएं हैं, परमेश्वर से प्रेम रख और अपने पड़ोसी से भी। Fergus के अनुसार ये समय है कि हमें दूसरी आज्ञा पर गौर करना है, पर उसके लिए जरूरी है कि हमें पहली आज्ञा पूरी करनी है। Fergus कहते हैं कि मैं और मेरे मित्र Ian परमेश्वर की सेवा के लिए बुलाए गए हैं। वो अपने मित्र की ओर इशारा करके कहते हैं कि ये प्रचारक हैं, मैं मीडिया में हूँ। और वो पूरे GOD TV परिवार के लिए कहते हैं कि हम जो एक परिवार हैं परमेश्वर की सेवा के लिए, और जैसा वचन कहता भी है। Fergus कहते हैं उसमें से जीवन के जल की नदियां बह निकलेंगी। Fergus का आगे कहना है कि इसलिए जरूरी है कि हम सब अपने पड़ोसी और अपने दोस्तों के लिए अच्छे और भलाई करने वाले मददगार साबित हों। Fergus एक और बात कहते हैं कि हम नहीं जानते कि कौन किस कदर जरूरतमंद है।
और शायद हम उनकी मदद में खाली भी हो जाएँ। यहाँ Fergus एक उदाहरण देते हैं कि शायद मेरे पास कार है जो 500 किलोमीटर चल सकती है और आपके पास एक बिजली से चलने वाली कार है, वो Ian को कहते हैं, जो शायद 100 किलोमीटर तक चल सकती है। वो कहते हैं, मुझे चिंता नहीं, मैं उसमें कहीं भी ईंधन भरवा सकता हूँ। Fergus कहते हैं, चाहे वो पेट्रोल से चले, चाहे डीजल से या बिजली से चलने वाली कार हो, आपको उसे बस ईंधन से भरना है। Fergus का तात्पर्य है कि इसीलिए हम GOD TV पर हैं कि अलग अलग सेवकाइयों के माध्यम से ठीक आपके घर में परमेश्वर आपको आशीष और शांति दे सके। इस पर Ian बातचीत का रुख बदलते हुए कहते हैं, हम आपको क्रिश कंडाया का एक संदेश सुनाना चाहेंगे। वो Fergus से मुखातिब होकर इसके बारे में और जानकारी चाहते हैं कि कितने और प्रचारक इस कार्यक्रम में शामिल होंगे। तो Fergus उन्हें अपनी सूची में देखकर बताते हैं और वो केनेथ जे जॉन का नाम लेते हैं। वो उन्हें याद दिलाते हैं कि आज ही हमने ओडेशियस से बात की थी, जिसके विषय में इन दोनों को वार्ड ने मेल के द्वारा अवगत किया था। Fergus कहते हैं, इसके अलावा सूची में और कई सेवक हैं और वो एक विशेष जानकारी देते हुए कहते हैं कि आने वाले समय में हम लाइव इंटरव्यूज भी दिखाएँगे। परंतु Fergus कहते हैं कि जो कुछ भी हम करते हैं वो महज इसलिए कि आप परमेश्वर की आवाज़ को सुन सकें और ये कि हम सीख सकें कि एक दूसरे के लिए कैसे सेवा करने वाले हों। और जबकि हमारा मुख्य उद्देश्य होना चाहिए कि हम यीशु से प्रेम करें, उसकी सेवा करने वाले बने। Ian अब हमारी बात क्रिश कंडाया से करवाना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि अब हम उनसे कुछ सुने। तो दोस्तों, ये है क्रिश कंडाया जो आपको हेलो बोल रहे हैं। ये होम फॉर गुड के फाउंडिंग डायरेक्टर हैं और यूके में बच्चों के लिए काम करते हैं। वो इस समय ऑक्सफोर्डशायर से आपको संबोधित कर रहे हैं। वो कहते हैं, यहाँ तकरीबन सब कुछ बंद है। हाँ, बच्चों के स्कूल अभी खुले हुए हैं, पर यात्रा करने में आंशिक पाबंदी है। यहाँ आप किसी थिएटर या सिनेमा में नहीं जा सकते, किसी रेस्तरा में भी नहीं जा सकते। वो कहते हैं, आप देखिए मैं खेतों में खड़ा हूँ क्योंकि मेरा घर बच्चों से भरा हुआ है। वो कहते हैं कि हमारे छह बच्चे हैं। क्रिस कहते हैं कि कुछ लोग कह रहे हैं ये बड़े अजीब दिन हैं। वो कहते हैं कि यद्यपि corona virus हमारे शहरों, कस्बों और गांवों में मौजूद है और अब यहाँ तक कि चर्च भी प्रभावित हुए हैं। क्रिस अब रॉडनी स्टार्क के बारे में बताते हैं जो एक समाज शास्त्री हैं। उनका कथन है कि यूरोप में दूसरी शताब्दी में महामारी के दौरान समूचे संसार में मसीहत का स्थान बिल्कुल बदल गया था। उस समय मसीहत रोमन साम्राज्य की अधीनता से निकलकर एक मजबूत मुकाम पा चुकी थी। क्रिस कहते हैं कि रोडनी के अनुसार उस समय मसीहों ने सुसमाचार के मुताबिक अपने पड़ोसी से प्रेम करना सीखा और संसार को मसीहत का यह नया सुंदर रूप दिखाई दिया। क्रिस बहुत उत्सुक है और कहते हैं, हो सकता है ये हमारा क्षण हो। इस virus के प्रति हमारी क्या प्रतिक्रिया होगी जबकि ये virus पूरे समाज को भयभीत कर रहा है? हम इस virus के समय सुसमाचार का प्रदर्शन करेंगे। यहाँ क्रिस एक और बात कहते हैं। वो कहते हैं, तुम्हारा उजियाला मनुष्य के सामने चमके कि वे तुम्हारे भले कामों को देखकर तुम्हारे पिता की जो स्वर्ग में है बड़ाई करे। क्या ये वचन ऐसे समय के लिए नहीं है? क्रिस कहते हैं, जब लोग स्वार्थी होकर दुकानों को खाली कर रहे हैं तो क्या हम मसीहों को ऐसे समय में दयालु और उदार नहीं होना चाहिए? क्या हम दूसरों की जरूरतों का ख्याल ना रखें? क्रिस कहते हैं, मसीही विश्वास यही सब तो है। क्रिस आपसे पूछ रहे हैं कि आप अपने पड़ोसी या किसी बुजुर्ग के साथ कैसा व्यवहार कर रहे हैं? क्या आप में उन्हें सुसमाचार दिखाई दिया? क्रिस कहते हैं, प्रभु के प्यार को बांटिए। क्रिस अपना उदाहरण दे रहे हैं कि कैसे वो लोगों को उनकी जरूरत के अनुसार शॉपिंग के लिए लेके जा रहे हैं। वो कहते हैं, आपको उनके ज्यादा नजदीक आने की जरूरत नहीं है, बस इतना नजदीक कि वो आपके प्रेम और सहायता को समझ सके। क्रिस कहते हैं, जरूर ये कठिन दिन है और हम में से कई चिंतित हैं, परेशान हैं, पर हम अपनी परेशानियां परमेश्वर के पास लाएंगे। हम इस बात का नमूना बनेंगे कि कठिन समय में परमेश्वर पर कैसे भरोसा किया जा सकता है। हम केवल शब्दों के द्वारा ही सुसमाचार नहीं सुनाएंगे, बल्कि अपने कामों के द्वारा भी। क्रिस आपके लिए प्रार्थना कर रहे हैं कि आप इन हालात में परमेश्वर के अनोखे प्रेम को दर्शा सकें। वो आपको प्रोत्साहित करने के लिए कहते हैं, हम एक साथ कई लोगों के बीच परमेश्वर के प्रेम को देखेंगे और वो आपको आशीष देते हैं। आमीन, आमीन, आमीन। Fergus क्रिस के संदेश को सुनकर बहुत खुश हैं। वो उन्हें बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं और कहते हैं, क्या गजब का प्रोत्साहन था। वो इयन की ओर मुखातिब है, देखिए उन्होंने फिर से अपने फोन का इस्तेमाल किया है। Fergus फिर से दर्शकों को यानी आपको याद दिलाते हैं, आप संसार में कहीं क्यों ना हो, समूचा GOD TV परिवार आपके साथ खड़ा है। प्रतिदिन हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे, आपके लिए वचन लाएंगे और विनती करेंगे कि परमेश्वर आपके कामों में आपको आशीष दे। आपकी परिस्थिति कैसी क्यों ना हो। Fergus कहते हैं, चाहे आप अकेले क्यों ना हो, पर वो कहते हैं कि ये समय है कि हम एक साथ खड़े हों। ये समय है कि हम सेवा करें। वो कहते हैं कि ये समय है कि हम विश्वास करें कि वो जो हम में है उनसे बढ़कर है जो संसार में है। वो इयन से पूछते हैं, शायद हमारे जीवन में ऐसा समय कभी नहीं आया जैसा अब कि प्रभु के प्रेम को बांटे। इयन कहते हैं, हाँ, ये आपके लिए एक बहुत अच्छा अवसर है कि परमेश्वर के प्रेम को बांटें, और ये भी बेहतर होगा कि आप अपनी प्रार्थनाओं के निवेदन और गवाहियां हमारे साथ बांटें। इयन कहते हैं कि आपको प्रोत्साहित करने के लिए आपको हम ज़रूर जवाब देंगे। इयन कहते हैं कि बहुत सारे लोगों ने हमें प्रार्थनाओं के निवेदन भेजे हैं। वो वो कागज़ दिखाते हैं जिनमें लोगों की प्रार्थनाओं की विनतियाँ हैं। वो आपसे यानी दर्शकों से आग्रह करते हैं कि आप स्क्रीन पर दिए गए नंबरों पर कॉल कर सकते हैं। इयन बता रहे हैं कि उनके पास ढेरों यूके और यूएसए से चिट्ठियाँ आई हैं, यहाँ तक कि न्यूजीलैंड, जर्मनी और हमारे देश भारत से भी चिट्ठियाँ वहाँ पहुँची हैं। वो एक चिट्ठी का हवाला देते हैं जो यूके से आई है। इस चिट्ठी में कहा गया है कि हमारे व्यापार के लिए प्रार्थना करें कि वो कोरोना वायरस से महफूज रहे और उस पर किसी तरह का नकारात्मक आर्थिक प्रभाव ना पड़े। और भी प्रार्थनाएँ हैं नौकरियों की सुरक्षा के लिए, उनके लिए भी जो अस्पतालों में काम कर रहे हैं, और ये कि कोरोना वायरस का प्रभाव जल्दी से खत्म हो जाए। Fergus उत्साहित होकर आमीन कह रहे हैं। इयन ये अगला खत जर्मनी से पढ़ रहे हैं, जिसमें सुरक्षा के लिए प्रार्थना की गई है। इन्होंने कहा है कि इनके परिवार और इनके दोस्तों के लिए प्रार्थना की जाए। निवेदन करने वाले कहते हैं कि यीशु के नाम से हमारे देश से ये वायरस जाएगा। Fergus इस बात से सहमत हैं और कहते हैं, हम जो पूरे संसार में हैं जरूर महफूज रहेंगे। Fergus GOD TV परिवार की बात करते हैं। वो कहते हैं, हमारे अंदर ये आवेश है कि हम आपको आशीषित होता हुआ देखना चाहते हैं। उनका कहना है कि हम चाहते हैं आप मजबूती के साथ प्रभु के साथ आगे बढ़ें। उन्होंने इयन से पूछा, इयन, हमें कभी इस बात का अंदेशा नहीं था कि हम मार्च के महीने में कुछ ऐसे दिनों का सामना करेंगे। वो कहते हैं, मैं तो सामान बांध रहा था क्योंकि हमारा इजराइल का टूर आने वाला था, पर परमेश्वर जानता था। इयन उनके साथ सहमत हुए और उन्होंने कहा, हमें परमेश्वर पर विश्वास है। वो कहते हैं, हम इस विश्वास में यीशु के साथ बने रहेंगे और विश्वास योग्य बने रहेंगे। वो Fergus से मुखातिब हैं, हमें बुद्धिमान होना है, हमें बार-बार और लगातार अपने हाथ धोने हैं, अपने पैसों का सही इस्तेमाल करना है। इयन एक महत्वपूर्ण बात कहते हैं कि ऐसे समय में ये भी जरूरी है कि हम घुटनों पर आकर प्रतिदिन दुआ करें। वो Fergus को कहते हैं, Fergus, शायद परमेश्वर के साथ संबंध बनाने का ये बहुत उपयुक्त समय है। वो कहते हैं, बेशक बाहर और समाचारों में बहुत कुछ कहा जा रहा है, लोग बाग विचलित करने वाली बातें कर रहे हैं, पर वो कहते हैं हमें परमेश्वर की सच्चाई को ढूंढना है और हमें परमेश्वर की इच्छा में शांति और आराम पाना है। Fergus इस बात को सुनकर खुश हैं। Fergus कहते हैं, पूरे GOD TV की ओर से हम आपकी सहायता और समर्थन के लिए तत्पर हैं। हम प्रतिदिन आपसे मुखातिब होंगे। हमारे कॉल सेंटर खुले हुए हैं, प्रार्थनाओं के लिए हमारे फोन्स चालू हैं। हमारी वेबसाइट GOD TV आपकी प्रार्थनाओं के निवेदन के इंतजार में है। Fergus आपसे दरख्वास्त करते हैं कि फेसबुक पेज पर जरूर जाएं। GOD TV के फेसबुक पेज में आपके लिए बहुत अद्भुत सामग्री मौजूद है।
आज के इस कार्यक्रम में आपसे बात कर रहे थे Fergus और Ian यंग वैलेंटाइन। हम आपको परमेश्वर के प्रेम में प्रेम करते हैं और Fergus आपको दर्शकों को आशीष देना चाहते हैं। Fergus कहते हैं, हम नहीं जानते ऐसा समय कब तक रहेगा, पर परमेश्वर की कलीसिया जरूर उभरेगी। वो कहते हैं, परमेश्वर के चमत्कार होंगे और उसकी छुड़ाने वाली सामर्थ काम करेगी। मैं और इयन आपसे जल्द मुखातिब होंगे। तो दोस्तों, ये थे आज के इस विशेष कार्यक्रम के कुछ मुख्य अंश।